Hello friend, welcome to my channel. आस्तीन डिज़ाइन बनाने के लिए हमने छोटे साइज़ में दो कपड़े लिए हैं। कपड़े की लंबाई हमने चार इंच ली है और इसकी चौड़ाई ढाई इंच है। दोनों कपड़े की साइज़ सेम है। अब हमें एक छोटा सा डोरी लेना है। डोरी की लंबाई हमने चार इंच ली है। ये देखिए, डोरी की लंबाई चार इंच है। डोरी को हम ऐसे फोल्ड करेंगे और कपड़े के बीच में किनारे की साइड में ऐसे लगाएँगे डोरी को और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें दूसरे वाले कपड़े को ऐसे ज्वाइंट करना है और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को कट करेंगे और कपड़े को ऐसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। अब हमें दोनों साइड से कपड़े को ऐसे तिरछी में फोल्ड करना है और यहाँ किनारे की साइड में हम ऐसे सिलाई चला लेंगे। धागे को कट करते हुए यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। अब हमें चौकोर शेप में कटा हुआ दूसरे कलर का दो कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई दोनों ढाई इंच है। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है और डिज़ाइन के ऊपर हमें लगाना है। तो ये देखिए, डिज़ाइन के ऊपर हम कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पर लगाएँगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। दूसरे कपड़े को फोल्ड करके डिज़ाइन के दूसरे साइड में हम यहाँ पर लगा लेंगे और किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से सेम साइज़ का हमें आठ नौ ऐसी डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए, आठ नौ हमने ऐसी डिज़ाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे जिसकी चौड़ाई हमने ढाई इंच ली है। कपड़े को हमें दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करके चौड़ी पट्टी बना लेनी है। कपड़े के ऊपर हल्का सा हम सिलाई चलाएँगे और इसे अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। अब हमें इस चौड़ी पट्टी के बीच बीच में डिज़ाइन को ऐसे लगाना है। ये देखिए, अंदर की तरफ़ डिज़ाइन को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पे हमें डिज़ाइन को लगाना है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और सारे डिज़ाइन को हम ऐसे बीच में से कट करते हुए अलग कर लेंगे। सारे डिज़ाइन को ऐसे अलग करने के बाद अब हमें सारे डिज़ाइन को ऐसे ज्वाइंट करना है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक सारे डिज़ाइन को ऐसे लगा लेना है आपको।
सारे डिज़ाइन को इस तरीके से ज्वाइंट करने के बाद अब हमें इसकी सिलाई करने के लिए एक लंबा सा कागज़ लेना है। कागज़ की लंबाई और चौड़ाई दोनों आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। कागज़ के ऊपर हम डिज़ाइन को ऐसे लगाएँगे और डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए किनारे की साइड से ऐसे सिलाई चला लेंगे। इस डिज़ाइन को आप नेक डिज़ाइन में भी बना सकते हैं और sleeves design में भी बना सकते हैं। अगर आप इस डिज़ाइन को नेक डिज़ाइन में बनाना चाहते हैं तो इसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहां से देख सकते हैं कि कैसे इस डिज़ाइन को हम नेक डिज़ाइन में बना सकते हैं। डिज़ाइन के एक साइड में ऐसे सिलाई चलाने के बाद बिल्कुल इसी तरीके से डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी हमें सिलाई चला लेनी है। सारे डिज़ाइन को अच्छे से परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ नीचे की साइड से डिज़ाइन को ऐसे सिलाई कर लेंगे। पहले यहाँ से एक डोरी को कट करेंगे, फिर यहाँ पर डोरी के ऊपर हम ऐसे सिलाई चला देंगे। अब हमें एक्स्ट्रा कागज़ को और हल्का सा डोरी को कट कर लेना है। डिज़ाइन के किनारे की साइड से एक्स्ट्रा चौड़ी पट्टी को भी कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा चौड़ी पट्टी को कट करने के बाद अब हमें आस्तीन का कपड़ा लेना है। आस्तीन के कपड़े पे फ्रेंड हमने चौकोर शेप का पैटर्न ऐसे बनाया है, जो कि दूसरे कलर के धागे से हमने इसके ऊपर सिलाई की है। आप भी सिंपल से कपड़े पे ऐसे दूसरे कलर की सिलाई से नया डिज़ाइन बना सकते हैं। आस्तीन की लंबाई हमने डिज़ाइन की लंबाई के बराबर ली है और आस्तीन की चौड़ाई हमने छः इंच ली है, लेकिन आस्तीन की चौड़ाई आपको अपने साइज के अनुसार लेनी है। आस्तीन के कपड़े को हमें बीच में से ऐसे दो भागों में कट कर लेना है। अब हम एक इंच दो पॉइंट चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहाँ किनारे की साइड में हम लगाएंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हमें कपड़े को अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है। ध्यान रहे किनारे की साइड में हमारा दूसरे कलर का कपड़ा दिखना चाहिए। इस तरीके से मार्केट जैसा पाइपिंग आप अपने कपड़े में इजीली तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से आस्तीन के दूसरे टुकड़े में भी हमें पाइपिंग बना लेनी है। आस्तीन के दोनों टुकड़ों में हमने ऐसे पाइपिंग बनाकर तैयार कर ली है। अब हमें आस्तीन के कपड़े में डिज़ाइन को ज्वाइंट करना है। तो ये रहा हमारा design design के किनारे की साइड में हम आस्तीन के कपड़े को ऐसे लगाएंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे।
अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद डिज़ाइन के दूसरे साइड में हम आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये देखिए, दोनों साइड में हमने आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। डिज़ाइन को ऐसे तैयार करने के बाद अब हमें दो इंच दो पॉइंट चौड़ा एक लंबा सा बकरम कपड़े पे ऐसे चिपका देना है। दोनों साइड से हम ऐसे कपड़े को फोल्ड करके आस्तीन के कपड़े में हम नीचे की साइड में ऐसे लगाकर कपड़े को अच्छे से फोल्ड कर देंगे। इसे परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हमें ऐसे एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। डोरी वाली sleeves design फ्रेंड हमने बना ली है। अब हमें डिज़ाइन के पीछे के साइड से सारे कागज़ को अच्छे से निकाल देना है। कागज़ को निकालने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। तो फ्रेंड, आपको हमारी ये डिज़ाइन कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। Thanks for watching.